सुप्रभात बोल के शुरू करूँ आज? नमस, नमस्कार और शुभ मध्यान्ह। अभी भी बारह बजे के आस बारह बजे के साथ ही जो तीन घंटे का तीन प्रहर, एक प्रहर का जो सेगमेंट है, अगर हम छः बजे से शुरू करते हैं तो इस हिसाब से देखें तो अभी भी दोपहर, द्विप्रहर का द्विप्रहर का वो सेगमेंट चल रहा है तो मैं बोल सकती हूँ आप लोगों को आ, मैं आप लोगों को स्वागत कर सकती हूँ शुभ द्विप्रहर के आ, इस संभाषण के साथ। तो चलिए दोस्तों, आज हम हाजिर हुए हैं सोमवार सुकुमार इस सेगमेंट में। अच्छा, एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी, सोमवार सुकुमार Sukumar ray वो बांग्ला में शिशु साहित्यिक मतलब बच्चों के साहित्यकार के हिसाब से ही वो फेमस हैं। तो कुछ लोग थोड़ा सा दुविधा में पड़ गए हैं, जो लोग Sukumar ray से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं हैं, वो लोग ये सोच रहे हैं कि यार ये बच्चों, बच्चे लोगों का सेगमेंट है क्या, मतलब हम बच्चे लोग सुन पाएंगे क्या, या जो बच्चों को भी सुना रहे हैं जो बड़े बुज़ुर्ग, वो भी थोड़ा सा हैरानियत में रहते हैं कि यार पता नहीं चल रहा है। तो उनके लिए ये अनाउंसमेंट था कि हाँ, Sukumar ray से के हाथ से जो भी लिखित हुआ है वो सारे बच्चों के लिए है, सारे वो नन्हे इंसानों के लिए हैं, क्योंकि वो भी अपने मन से, अपने दिमाग से नन्हे बच्चों के ही स्फूर्ति और आनंद लेके जीवित थे। जितने दिन वो बहुत ही कम समय तक जीवित थे। वो काला ज्वर एक बहुत ही विकट महामारी थी, स्वाधीनता स्वाधीनता से पूर्व समय में हमारे देश देख चुका है, तो उसमें वो गुजर गए थे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज सोमवार सुकुमार इस वाले सेगमेंट में। आज हम लोग कौन सा पढ़ने जा रहे हैं? wasilisa। wasilisa एक सौदागर के की लाडली थी। उसकी माँ नहीं थी और कोई नहीं थी, सिर्फ उसकी एक बहुत ही दुष्ट सौतेली माँ और उनकी सौतेले दो डायनों की तरह दो लड़कियाँ थीं, मतलब दो बहनें थीं। wasilisa की माँ जब वो मतलब जब मौत उसके सामने आ गई, वो अभी मरने वाली है ऐसे हालत हो गई थी, तो तब वो wasilisa को एक लकड़ी से बनी हुई पुतला, एक छोटी सी गुड़िया देके वो बोली थी, बेटा इसको अपने साथ हमेशा रखना, कभी भी इसको अपने साथ अप, अपने से जुदा मत करना, और जहाँ पर भी जाओगे, जब भी जाओगे, इसको अपने साथ ही लेके जाना, और कोई भी विपदा या आफत आए तो इसको कुछ थोड़ा बहुत कुछ खाने के लिए देना, तो देखना ये भी तुम्हारे साथ तब इंसानों की तरह ही बात करना शुरू करेगी, बात करेगी। और तब इसको, इससे अगर तुम कोई परामर्श करना चाहते हो, इसकी अगर कोई राय या कोई रास्ता देखना चाहते हो तो ये तुम्हें ज़रूर दिशा दिखाएगी। तो इतना बोलने के बाद उसकी तो माँ गुजर गई, भगवान के पास वो चली गई। इसके बाद बहुत दिन बीत गए। wasilisa अभी बड़ी हो चुकी है। उसकी जो सौतेली माँ और जो सौतेली बहनें हैं ना, वो लोग बेचारी के ऊपर बहुत अत्याचार, बहुत ही जुल्म ढोते थे। हमेशा यही सोचते रहते थे कि कैसे उस बच्ची के अनिष्ट किया जाए। तो wasilisa लेकिन दिखने में जितनी सुंदर थी, उसकी बोलचाल, रहन सहन, चाल, व्यवहार बहुत ही मीठा था, बहुत ही मधुर थी। गाँव के जितने सारे लोग थे वो सारे उसको बहुत ही, ही प्यार करते थे उसके इस मधुर स्वभाव के लिए। ध्यान में रखना बच्चों, इस बच्ची को देखने में सिर्फ सुंदर है इसलिए गाँव के लोग इसको पसंद नहीं करते थे। इस भले भले ही वो सुंदर थी लेकिन उसके साथ साथ वो बहुत ही सुंदर स्वभाव की भी थी। लेकिन सौतेली माँ की जो दो बेटियाँ थी ना, उन लोगों की सूरत में ही जैसे भगवान ने ऐसे ही सूरत उन लोगों को नवाजा था सूरत से, जो उनके मन की जो हिंसा है, जो कुरूपता है, उसको वो प्रतिफलित करते थे। लेकिन बच्चों, इस कहानी में ये सुनाया गया है, ये बोला गया है, इसका मतलब ये नहीं है कि जिन जिन लोगों की को दिखने में हम सोच रहे हैं कि वो लोग कुरूप हैं, सुंदर नहीं हैं, वो लोग सुंदर नहीं हैं। नहीं बच्चों, सबकी सुंदरता सिर्फ और सिर्फ मन की सुंदरता से ही होता है, बाकी हम लोगों को सिर्फ स्वस्थ रहना होता है। तो आ, हम आगे बढ़ते हैं कहानी में। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा मतलब आ, क्या ही बोलूँ, बहुत ही ज़्यादा झगड़ालू थे और बहुत ही ज़्यादा द जलने वाले थे wasilisa से। इसीलिए वो लोग जलते हुए wasilisa इतनी ज़्यादा जलते थे wasilisa से कि उसको पकड़ के ना पीटते थे। और गांव के एक किनारे में wasilisa लोग रहते थे। उस उस मकान के पीछे ही एक बहुत ही घना गहरा जंगल था। उस जंगल में बहुत सारे बहुत बहुत सारे पेड़ पौधे थे और उसके अंदर एक बहुत ही हरा भरा और सुंदर सुंदर एक एक आ, बहुत ही बड़ा माठ था। माठ बोले तो ग्राउंड था। उस जगह पे, उस ज़मीन के ऊपर बाबा यागा बोल के एक डाइन थी। यहाँ पर हम बोल तो रहे हैं डाइन या विच, लेकिन आ, बाद में देखते हैं कि वो कैसी थी। तो वो जो विच थी ना, बाबा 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 यागा, उसकी घर थी, मकान थी उस ज़मीन पे। तो वो जो बु, बु, वो जो बूढ़ी औरत थी वो वो इंसानों को भी खाता था, लोग ऐसे कहते थे। और वो अगर सुंदर सी कन्या उसके सामने आ जाता तो उनको तो वो पकड़ के और भी अच्छे से खाते थे। लोगों को ऐसे ही लगता था तो वही खबर सबके पास पहुँचा। तो एक रात को उसकी जो दुष्ट सौतेली माँ है वो अपने लड़कियों के को आके बोला कि एक काम करते हैं, पता है मकान में जो आग जल रहा है उसको हम बुझा देते हैं। तब के ज़माने में आग आग लगाने के लिए मतलब आगों को, आग को प्रज्वलित करने के लिए हम ऐसे सेफ्टी मैचेस नहीं होते थे, दिया सलाई नहीं होते थे। तो इसीलिए अगर एक बार आग बुझ गया बेटा तो उसको फिर से प्रज्वलित करना मतलब आ, मतलब क्या ही बोलूँ, अपना सर पकड़ के बैठ जाने के जैसा हो जाता था। तो इसीलिए वो लोग सोचे कि अगर घर का जो अग्नि है जो प्रज्वलित है वो जल रहा है उसको हम अगर बुझा दे तो तब उसको लाने के लिए दूसरों के पास जाना होगा और वो लोग कहाँ भेजेंगे पता है, वो बाबा यागा के पास भेजेंगे। यही वो लोग ठान के ठान के और ये भी सोचे कि अगर बाबा यागा के पास जाएगा, उनको तो पता था कि बाबा यागा इंसानों को खाता है, खाती है और सुंदर कन्याओं को भी पकड़ पकड़ के खाती है, तो उन लोगों को बहुत मज़ा आया ये सोच के ही। तो जो जहाँ तक ये सोचे, वो जो बड़ी सौतेली बेटी है थी ना, वो उठ के जाके थोड़ा सा राख और मिट्टी ला के वो उस आग को बुझा दी और बुझा के ही वो चिल्लाने शुरू की, अरे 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 क्या हो गया, आग तो बुझ गया, वासिलिसा वासिलिसा उठो उठो, वो जंगल में जाओ और वो जो जो हरा हरा ज़मीन है ना, उस हरे ज़मीन के बीचों बीच बाबा यागा का घर है, वहाँ पर जाके मकान है, वहाँ पर जाके उनसे थोड़ा सा आग लेके आओ, थोड़ा सा आग लेके आओ। अब बहुत ही जल्दी जल्दी जाओ और दौड़ के जाओ और दौड़ के वापस आओ और वो जो आग लेके आओगे ना, वहाँ से ही लेके आना, क्योंकि वहाँ सुना है कि बाबा यागा का बाबा यागा का बाबा यागा की घर पे जो आग जलती है वो कभी बुझता नहीं है। तो ये बोल के वो लोग तो वासिलिसा को ही उस अंधेरे रात में, ठंडे रात में ही बालों से खींच के उसको घर के बाहर कर दी और करके दरवाज़ा बंद कर दिया। अब वासिलिसा घर के बाहर बैठ के वो रोने लगी। अब थोड़ी देर में उसको अपनी माँ से मिली वो लकड़ी की पुतले की याद आ गई। अब वो जल्दी जल्दी से अपने अपने पोटली से उस पुतले को निकाला और उसके मुंह में थोड़ा बहुत खाना दे के बोले, लकड़ी के गुड़िया, लकड़ी की गुड़िया, खाना खाओ, तुम फिर से ज़िंदा हो जाओ और मेरे साथ बातें करो। तो जहाँ तक उसने रिक्वेस्ट की, वहीं जो लकड़ी की पुतला है, जो गुड़िया है, वो अपने दोनों आँखों को खोल के वो बोलना शुरू की। लकड़ी की गुड़िया साथ रहे तो wasilisa का, wasilisa को डर कहे काहे? तो तुम डरो मत, बाबा यागा, बाबा यागा की घर चले जाओ, सीधे चले जाओ, कोई डर नहीं। तो wasilisa जैसे ही सुना वो चलने लगी। रात गया, दिन गया, दोपहर हो गया, तब वो देख पाई कि एक बहुत ही सुंदर सा एक हरा सा खेत, मतलब खेत नहीं, एक हरा सा ज़मीन, बहुत बड़ा ज़मीन, और उसकी ठीक बीचों बीच में एक दिखने में लग रहा है कि टूटा फूटा लेकिन सफ़ेद रंग का एक मकान, जिसके, जिस मकान के चारों तरफ, मतलब मकान पूरा वो इंसानों का जो स्कल होता है ना, कंकाल, उससे बना हुआ है। और लेकिन वो कंकाल हड्डी सब कुछ से बना हुआ है, लेकिन जितना भी है वो, चाहे दरवाज़ा हो, खिड़की हो, कुछ भी हो, लेकिन कहीं पर भी कुछ भी लोहे का इस्तेमाल नहीं हुआ है और कुछ भी बांधा नहीं, मतलब किसी रस्सी से बंधा हुआ नहीं है और कोई भी चीज़ उसने जोड़ा भी नहीं है। हम्म, लेकिन तब भी पक्षी के जैसे पंछियों का पैर होता है ना, ठीक वैसे ही चार बहुत ही पतले पतले से स्तंभ के ऊपर उसका जो मकान है वो बहुत अच्छे से वहाँ पर खड़ा हुआ है। तो ये सब देखिए wasilisa तो बहुत ही अचंभे में पड़ गई। बोली कि अरे बाप रे, ये कैसे बना हुआ है, ये टूट भी नहीं रहा है, देखो इतनी मजबूती से ये घर ऐसे के ऐसे ही सीधा सीधा खड़ा हुआ है। तो जितना वो सोचने लगी, इतने में एक घुड़सवार आया। पता है, वो पूरा बिल्कुल सफ़ेद था, उसका घोड़ा भी सफ़ेद, उसके कपड़े भी सफ़ेद, और वो जो सफ़ेद घुड़सवार है ना, वो आके घर के अंदर वो वैनिश हो गया। और wasilisa देखा कि जहाँ तक वो वैनिश हुआ ना, तो शाम ढलने, मतलब दिन ढलने लगे, शाम नहीं दिन ढलने लगे, और जो धूप था ना वो धीरे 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 कोमल होना शुरू हो गया। तो इसके बाद और एक जना आए जो सूरज की तरह पूरा लाल रंग के थे, उस वो लाल रंग का था, उसके कपड़े लाल रंग की थी, और उसका जो घोड़ा है ना वो भी लाल रंग का था, और वो भी सफ़ेद घुड़सवार की तरह ये जो लाल घुड़सवार है ये भी बाबा यागा की जो मकान है ना उसके साथ वो वैनिश हो गया, उसके साथ वो मिल पूरा वैनिश हो गया उसमें। wasilisa देखा कि जहाँ तक ये बंदा, wasilisa, wasilisa ने देखा कि देखी कि जहाँ तक ये बंदा बाबा यागा की जो मकान है, बाबा यागा के मकान के अंदर ही वैनिश हो गया, तब वहाँ तक शाम ढलना शुरू हो गया। तो धीरे धीरे अंधेरा छाने लगा। उसके बाद एक काला घुड़सवार आया। काला घुड़सवार बोले तो सब कुछ काला है, उसका घोड़ा, उसका कपड़े, वो खुद। और जहाँ तक वो भी बाबा यागा के मकान में वैनिश हो गया, तो वैसे ही चारों तरफ अंधेरा छा गया और अपने ही और खुद से ही पता है वो जो कंकाल और हड्डियों से बना हुआ बाबा यागा का जो मकान था ना, उसमें वो सारी हड्डियाँ ना चमकना शुरू की। तो अंधेरे में सिर्फ वो घर चमक रहा था, वहाँ पर रोशनी की कोई कमी नहीं थी। तो इतने देर में इतने देर में ये लोग इतने देर में बाबा यागा वापस आ गई। वो हमान दिस्ता की तरह एक कोई एक यान में, हमान दिस्ता बोले तो जिसमें देखना मालो कभी कभी हल्दी पिसती है, मसाले कूटते हैं वैसा। तो हमान दिस्ते एक बहुत बड़ा सा हमान दिस्ते में चढ़ के बाबा यागा तो वापस आ गई और आके वो wasilisa के शरीर का जो स्मेल है, जो खुशबू है, वो उसके उसको वो समझ ली, भांप ली और वो उसे पूछा। तो wasilisa ने बोला कि मुझे आग चाहिए, मैं आग लाने के लिए आया हूँ। तो हमारे बाबा गया बाबा यागा बोली, अच्छा तो आग लेने आई है, लेकिन उसकी कोई कीमत नहीं चुकाना पड़ेगा। एक काम कर, तीन दिन यहाँ पर रहे, मेरे घर का काम काज कर दे, अगर तू अगर अच्छे से कर पाती है तो ठीक है, मैं तुझे वाप आग दे दूँगी, और अगर नहीं कर पाएगी तो मैं ना तेरा एकदम क्या कहते बोल झोल बना के खा जाऊँगी। तो अच्छा, अब तू अब ये ऐसे ही तू रह तब तीन दिन के लिए। अब एक काम कर, जो खाने खाना है जो सारे मैं चूल्हे के ऊपर चढ़ा के गई हूँ, वहाँ से नीचे ला के मुझे खा मेरे लिए खाना परोस दे। तो wasilisa वैसी की। तो हमारे जो बुढ़ी बाबा यागा थी वो क्या की, एकदम उंगली चाट चाट के सब कुछ खा ली। और उसके बाद उसने बोला कि कल सुबह ही मैं निकल जाऊंगी, अब तू एक काम करियो, जब मैं शाम को आ जाऊंगी ना, उससे पहले तू पूरा मेरा मकान सब कुछ सुंदर से साफ़ करके रखना और मेरे लिए खाना भी पका के रखना, लेकिन ठीक से। और देख उस कोने में ना एक आ, एक बहुत बड़े आ, एक कोने में देख, उस वो जो कोना दिख रहा है ना, उस कोने में देख बहुत एक बहुत बड़ा गमला जैसा है, उस गमले में देख सोने का धान, धान बोले तो चावल से पहले जो कोटिंग होता है, कोटिंग में रहने वाला जो चावल होता है, तो मतलब जिसको जिससे अभी तक चावल को निकाला नहीं गया है तो उसको कहा जाता है धान। तो धान है और उस धान में खूब सारे वो सोने के धान है और उस सोने के धान में बहुत सारे कांकर कंकर और खूब सारे टूटे हुए चावल और खूब सारे काले रंग के चावल भी मिला हुआ है, मिलावट है भाई। अब तुम एक काम करना, सबको अलग अलग कर लेना।
करके रखना और याद रखना थोड़ा सा भी भूल ना हो कुछ। तो wasilisa तो सोचते सोचते रोने शुरू, रोना शुरू कर दी। तब वो अपने लकड़ी की जो गुड़िया है उसके मुंह में थोड़ा सा खाना दे दी और खाना दे के बोली, लकड़ी की गुड़िया खाना खाओ, फिर से तुम जिंदा हो और मेरे साथ बात करो। तो लकड़ी की गुड़िया बोलने लगी कि लकड़ी की गुड़िया साथ में हो, wasilisa को का, काहे का भय? तो अगर आ, तुम जानते हो कि लकड़ी की गुड़िया तो तुम्हारे साथ में है तो तुम क्यों डर रहे हो, तुम ना निश्चिंत होकर सोने चले जाओ। तो wasilisa तो सोने चली गई। दूसरे दिन जब सुबह बाबा यागा चली गई अपने हमान दिस्ता के ऊपर सवार होके, पता है आश्चर्यजनक एक घटना घटी। सारे पूरे जो मकान है अपने आप ही वो साफ होने लग गई और खाना भी अब खुद ब खुद पकने लग गया। फिर wasilisa बहुत ही अचंभे में चमत्कार चमत चमत्कार होने लगा उसके आंखों के सामने। उसने देखा वो सारे जो सुनहरे धान थे ना वो अलग हो गया, कंकर अलग, टूटे हुए चावल अलग और काले रंग के चावल भी अलग अलग हो गए। और फिर उसको तो कोई परेशानी ही नहीं हुआ। इसके बाद शाम को जैसे ही दिन ढलने लगे, उससे ठीक पहले सफ़ेद घुड़सवार, जब शाम ढलने लगा तो लाल घुड़सवार, और जब रात रात हो गई, जब अंधेरा छा गया तो उस ठीक उससे पहले काला घुड़सवार आए और बाबा यागा के मकान के अंदर ही वो वैनिश हो गए। और ठीक उसके बाद झम झम खटखटांग करके हमान दिस्ता के ऊपर चढ़ के बाबा यागा घर पे वापस आ गई। आके ना वो धाई धाई ढूम ढाम करके खूब अपने अपने घर को हिलाया, चारों तरफ वो अपने हमान दिस्ता से ठोक ठोक के देखा, कहीं से भी एक चुन्नी भर भी धूल तो न, नहीं निकलेगा। वो खाना चख के देखा, देखी, उसको लगा अरे वाह कितना अच्छा है। फिर उसने देखा हर एक चावल अलग हो गया है, सुनहरा चा जो धान है वो अलग हो गया है, काला और टूटा चा, हुआ चावल सारे अलग हो गए हैं। तो बाबा यागा पूछ पूछने लगी कि तब वो बहुत ही गुस्से में चिल्लाना शुरू की और कहने लगी, तुझे कौन बचाया है, ये तो कोई साधारण इंसान कर नहीं सकती। तो wasilisa तो नन्ही बच्ची थी, वो डर के मारे कांपते कांपते बोली, मेरी माँ मौत से पहले मुझे आशीर्वाद करके गई थी, मैं उससे ही बच गई। उसने तो सत्य वचन बोला। जहाँ तक ये सुना तो उसने बोला अरे बाप रे बाप। तो बाबा यागा।
सॉरी तो बाबा यागा बोली, अरे बाप रे, तू किसकी आशीर्वाद लेके मेरे पास आई है रे? तेरी आशीर्वाद तो मेरे मे, मेरी सर्वनाश की कारण बन जाएगी। तू ले भाई अपना आग ले। ये बोल के एक खोपड़ी में थोड़ा सा आग उसके तरफ़ डाल के फेंक दी और फिर बोली, जल्दी जल्दी मेरे घर से निकल जा। ये इसके बाद वासिलिसा ने क्या की, उस खोपड़ी को सीधे अपने हाथों से ना पकड़ के एक लकड़ी के लकड़ी से उसको पकड़ के वो अपने घर पे लेके गई और जहाँ तक घर पे लेके गई उसकी सौतेली माँ और दोनों सौतेली बहन वो आग देख के वो जल्दी जल्दी पकड़ने गई मतलब लेके आग जलाने की कोशिश करने गई। लेकिन बच्चों, वो आशीर्वाद की कवच, वो आशीर्वाद की कवच तो उस सौतेली माँ और उनकी दोनों बेटी के ऊपर नहीं थी। तो इस चलते क्या हुआ, वो तीनों एक साथ और अपने मकान को साथ लेके पूरा जल के राख हो गई। तो ये देख के हमारी वासिलिसा तो सोचने लगी मैं अकेली पड़ गई, वो रोने शुरू कर दी। फिर उसने अपने लकड़ी की गुड़िया को फिर से कुछ खाना खाने के लिए दिया और बोली के के लकड़ी की गुड़िया खाना खाओ, फिर से तुम ज़िंदा हो और मेरे साथ बात करो। तो लकड़ी की गुड़िया जाग कर आके कहने लगी, लकड़ी की गुड़िया साथ में हो तो वासिलिसा क्यों डरते हो? ओ वासिलिसा क्यों डरते हो? तुम राजा के घर जाओ, देखना वो तुम्हें सुखी रखेंगे। तो राजा के पास जब वासिलिसा गई तो राजा तो इतनी सुंदर और सुशील लड़की देख के वो खुद अपने सिंहासन से उठ के चल के आके बोली, आहा, तुम कितनी सुंदर लड़की हो, तुम किसकी लड़की हो और तुम्हारा तुम दुखी क्यों हो? तुम मुझे, मुझसे शादी करोगे? तुम मुझे शादी कर लो और तुम मेरी रानी बन के रहो, मैं तुम्हारे सारे दुख जो है वो दूर कर दूँगी, कर दूँगा। तो ऐसे ही वासिलिसा उस देश की रानी बन गई और वो जो का, लकड़ी की जो गुड़िया थी ना, वो सोने के बिस्तर पे मखमल यानी कि सिल्क के के रजाई में रेशम की, रेशमी चादर ओढ़ के सुंदर से वहाँ पर बैठी रही या लेटी रही, जो भी जैसे भी आप लोग अपनी गुड़िया को रखना चाहते हो तो वैसे ही रही। तो दोस्तों आज की कहानी यहाँ तक ही थी। एक चीज़ मैं बोलना ज़रूर चाहूँगी, इस कहानी में मुझे कुछ चीज़ें ऐसे लगी है। पहली बात तो ये है, जब आप लोग टेक्नोलॉजी में बहुत आगे बढ़ जाते हो लेकिन आपको आपके सामने वाला समझ नहीं पाता है, तब आपको वो लोग भूल इंटरप्रेट, गलत समझना शुरू करते हैं, है ना। जैसे यहाँ पर बाबा यागा को का जो भी कहानी है वो सुनने के बाद, वो पढ़ने के बाद मुझे यही लगा कि she was a brilliant engineer, she was a brilliant scientist. इसीलिए वो इतना ज़्यादा उसमें ज्ञान था कि वो अपने पूरे मकान को एक स्क्रू, एक टेप, एक रस्सी से बगैर सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स को कैसे जानना है, स्ट्रक्चरल मॉर्फोलॉजी के ऊपर निर्भर करके उसने पूरा का पूरा एक मकान बना दिया। ऊपर से नीचे तक पूरा का पूरा एक मकान बना के रखा। और सोचो वो सारे खुद ब खुद रोशनी देते थे, मतलब वो सोलर, सोलर पावर हार्वेस्ट करना जानती थी, इसीलिए पूरे घने जंगल में भी उसका मकान हमेशा रोशनी ही रोशनी उसमें छाया रहता था। तो हम उसको, उनको तब के ज़माने में जो लोग साइंस में बहुत आगे बढ़ गए थे, लेकिन हाँ वेस्टर्न कंट्रीज़ में उनको विच बोला जाता था। ये एक अनुवादित कहानी है, लेकिन हमारे यहाँ पर एंशंट जो, जो लोग विद्वान थे पुरा काल में, उनको एक समय तक ऋषि मुनि या प्रज्ञा ऐसे बोला जात, जाता था। लेकिन फिर, फिर एक समय आया, आया जब हम लोग उनको समझने से ज़्यादा डरना ज़्यादा शुरू किए, तो इसीलिए तब उनको डाइन या ऐसे कुसंस्कारों का इजाद करके हम उनके ऊपर अत्याचार करने लग गए। तो बच्चों, इस चीज़ से हमको दूर ही रहना है। अगर कोई हमसे आगे बढ़ चुका है, अगर कोई टेक्नोलॉजी में हम लोगों से ज़्यादा उन्नत है, उनको सीखना है, उनसे सीखना है सभ्यता के साथ, उनसे सीखना है नम्रता के साथ, और उनको समझना है, डरना नहीं है, ठीक है। और आ, अब थोड़ा सा और एक चीज़, अगर हम wasilisa के नज़र से देखें तो wasilisa देखो छोटी बच्ची थी, माँ जैसे बोली वैसी वो रहती थी, इसीलिए वो हर आफत से वो बच गई। लेकिन जो सच है, सच के प्रभाव में ये जो आशीर्वाद नहीं थी, वो किसी के पीछे मतलब कि, किसी के पीठ पीछे उसकी क्षति करने के लिए उत्साहित थी। इसीलिए देखो जो सौतेली माँ और उसकी उनकी जो बेटियाँ हैं वो तीनों जल के मर गए। मतलब बुरा करने वाले के साथ हमेशा बुरा ही होता है। आप लोग पूछ सकते हो बाबा यागा अगर इतनी बड़ी साइंटिस्ट थी तो वो ऐसे क्यों सबको खा जाती? भाई आप, आप जब अपने काम में साधना में लीन हो तब अगर आपको कोई बार-बार डिस्टर्ब करने आते हैं तो कुछ ना कुछ तो लोग थोड़ा ना तो, थोड़ा उनको गुस्सा आता ही है। हम एक कहानी में सुन रहे हैं कि wasilisa उनके पास गई, ऐसे सारे लोग जाते होंगे, है ना। ऊपर से उस समय में, उस समय क्यों, अभी भी होता है, अगर आप कुछ नया कुछ करना चाहते हो तो दस जने आपको बहुत ही पीछे खींचना चाहते हो हैं। तो बच्चों इसीलिए कभी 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 सामने वाला थोड़ा सा बददिमाग बोलना नहीं, ये सही वर्ड नहीं होगा, वो थोड़ा गुस्से में आ जाते हैं। तो हमें सामने वालों की मानसिक स्थिति भी समझने की हिम्मत होना चाहिए। और नन्हे दोस्तों, माँ बाबा की और बड़े बुज़ुर्ग और टीचरों की बात सुनो, मानो तो देखना आप लोग बहुत अच्छे से आगे बढ़ जाओगे। तो आज की कहानी यहाँ तक ही है, फिर मिलते हैं थोड़ी देर में ही फ़कीर चाँद के साथ, है ना, फ़कीर चाँद के नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट के साथ। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। टाटा।